प्यारे दोस्तों, अल्टेमेट ग्यान में आपका हार देख स्वाब जाते हैं, जै मातरी, दोस्तों, हम आप से जुड़े और आप हम से जुड़े, दोस्तों, ये शिर्सला अब इतना बढ़ गया कि आप हमारे बिना नहीं रह सकते और हम आपके बिना नहीं रह सकते, दोस्तों, हमने सोचा था कि हम कुछ बातें आपको यदा कदा बता दिया करें, जो आपके जीवन में काम आने वाली हो, परन्तु, आपका प्रेम और भगती देख करके, हम अब आपसे दूर रहना भी नहीं चाते, इसलिए हम भी चाते हैं कि आपको अधिक से अधिक हम आपके लिए ऐसी सामगरी लेकर के आएं, जो आपको अत्यधिक गुणकारी हो, लाव मिले और आपका जीवन सफलता पोरोग चले। दोस्तो, इसी विशे पर हम चाते हैं कि ये जो सुनहरा अवसर आ रहा है चंद्रग्रहन का, इस पर आप अधिक से अधिक लाब उठाएं और इस अवसर को अपने हाद से ना जाने दे। दोस्तो, चंद्रग्रहन के समय के बारे में हमने चंद्रग्रहन का विडियो आपके पास डाला हुआ है। समय बताया हुए है कि आप ये जो 27 जुलाई 2018 को चंद्रग्रहन आ रहा है, इसमें बताया हुए है कि आप सवा घंटे कम से कम किसी भी मंत्र का जब कर लें। इस से अधिक आप जब करते हैं, तब आपको आपकी सामर्थ पे निर्भर करता है। तो दोस्तो हम इस चंद्रग्रहन पर आपको बताने जा रहा हैं एक ऐसा मंत्र, जिसको यदि आप करते हैं तो आपके हर प्रकार के कारिये बनने शिरू हो जाते हैं। कोई भी रुका हुआ कारिये हुँ वो बनने लग जाता है। और दोस्तों इस मंत्र के सिद्ध करने पर सबसे बड़ी बात ये है कि आपके शत्रों धीरे धीरे करके अपने आप लुप्त होने लग जाते हैं तो दोस्तों चारोंग तिशाओं में यह मंत्र काम करता है अब दोस्तों आपको करना क्या है बस आप उस समय के अनुसार जिसमें चंद्रगहन लग रहा है तो उसमें अपना एक जल का पात्र अपने पास में रखना है आशन बिच्छा करके पूरव की और मुख करके बैठ जाना है और पास में एक दीपक खी का जला लेना है दोस्तों अब आपने करना क्या है संकर्प लेकर के संकर्प लेना तो दोस्तों सभी को हमने सिखा दिया है और सब को आभी गया है फिर भी मैं एक बार बता देता हूं इसको नोट कर लिया करें हाथ में जल ले करके हे परमपिता परमेश्वर मैं अपना नाम बोल देना गोत्र बोल देना इस से चंद्र ग्रहन के अउसर पर इस मंत्र ओम श्री ग्णेशाय नमः और कुछ मंत्र ओम श्री गुर्वय नमः इतना करने के पस्चाद दोस्तों अपने मोबाइल में समय भर लीजिए सवागंटे का सवागंटे तक तो आपने दोस्तों करना ही करना है इससे अधिक आप रह सकते हैं तो यह आपकी सामर्ग पे निर्वह है और इस मंत्र को करिए और इसका पूरा लाव उठाइए दोस्तों मंत्र है ओम एम ह्रीम श्रीम नमो भगवते हनुमते मम कार्येशु जले जले प्रजले एसाध्यम साध्य साध्य माम रक्ष रक्ष सर्व दुष्टे भ्धो हुम हट स्वाह बस दोस्तों इतना यदि आप मंत्र कर लेते हैं यह सबको आसान मंत्र है याद भी हो जाएगा मंत्र को याद करना दिया और सके दोस्तों मंत्र को कभी भी सामने पढ़ करके नहीं करना है मंत्र को पहले याद कर लेना है और फिर इस मंत्र को करो और इसका पूरा लाग उठाओ आपके जीवन में यह पूरी शिद्यां देने लगेगा सब कामों को बनाने लग जाएगा और सब दुष्टों को पराष्ट कर देगा सब शत्रों को पराष्ट कर देगा कैसा लगता है दोस्तों आपको अपना यह प्रोग्राम यदि आपको पसंद आता है तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें फि पूले अंक्र के साथ तब तक के लिए धन्यवाद।